गर्मी के कहर के बीच ठंडे और मीठे लाल तरबूज की मांग सबसे ज्यादा है। बाजार में आपने अमूमन लाल तरबूज ही देखे होंगे, लेकिन Jharkhand के रामगढ़ के किसान ने अब पीले तरबूज की खेती कर सबको चौंका दिया। रामगढ़ के किसान राजेंद्र बेदिया का कमाल। रामगढ़ में की ताइवान के पीले तरबूज की खेती। राजेंद्र बेदिया के पीले तरबूज के मुरीद हुए लोग। पीले तरबूज की गांव में हुई पैदावार देख सब हुए हैरान। ताइवान से ऑनलाइन मंगाए गए बीजों से की गई खेती। पीले तरबूज की खेती कर राजेंद्र ने कायम की मिसाल।
बीज जो है हम बी घाट से मंगाए थे, ऑनलाइन मंगाए थे। ये ताइवान का चूँकि सीड्स है और हम ऑनलाइन सर्च करके देखे थे कि हमको पीला तरबूज दिखा, तो हमने कोशिश की कि हम ये तरबूज हम लगाएंगे अपने खेत बाड़ी में।
रामगढ़ के गोला प्रखंड के चोकड़बेड़ा गांव में किसान राजेंद्र बेदिया की मेहनत और सूझबूझ के चर्चे हो रहे हैं। हो भी क्यों ना, राजेंद्र ने ताइवान से पीले तरबूज के बीज ऑनलाइन मंगवाए। पहली बार में ही पीले तरबूज की सफल पैदावार कर उन्होंने सबको हैरान कर दिया। पीले तरबूज की मिठास और रसीलेपन की भी चर्चा हो रही है। राजेंद्र बेदिया ने बताया कि अभी इस पीले तरबूज को वे मुफ्त में गांव वालों को दे रहे हैं, ताकि गांव के लोग भी इसका लुत्फ उठा सकें।
बीज जो है हम बी घाट से मंगाए थे, ऑनलाइन मंगाए थे। ये ताइवान का चूँकि सीड्स है और हम ऑनलाइन सर्च करके देखे थे कि हमको पीला तरबूज दिखा, तो हमने कोशिश की कि हम ये तरबूज हम लगाएंगे अपने खेत बाड़ी में और अभी हम लगाए हैं, जो माल अभी पूरा तैयार हो गया है।
ऑनलाइन मंगवाए थे, कितना मंगवाए थे?
और दस ग्राम मंगवाए थे, जिसका दाम लागत था आठ सौ रुपया।
जिसकी लागत? अच्छा, कितना एक इस ज़मीन में लगाए हैं आप?
और दस डिसमिल है, दस डिसमिल ज़मीन लगा है।
अभी तक कितना बेचे?
अभी तो गांव अगल बगल गांव के लोग ही खाने के लिए ऐसे खुदरा ले गए हैं और हम भी हम भी चाहते हैं कि लोग खाएं, चखें और इसका आनंद लें। हम अभी प्रॉफिट के व्यू से हम नहीं बेच रहे हैं।
राजेंद्र बेदिया की सूझबूझ की गांव के लोग भी खूब तारीफ कर रहे हैं। ग्रामीणों ने कहा कि ये तरबूज सचमुच में बहुत ही अच्छा है। गांव के लोग चाहते हैं कि पीले तरबूज के पैदावार से लोगों के रोजगार के साधन बढ़ें।
मेरा मैं यही गांव में मेरा घर है। हाँ। जो मेरा राजेंद्र मेरा सर लगते हैं टीचर, उससे हम स्टडी किए हैं, जो अब दिए हैं उनको पीला तरबूज खाने में बहुत अच्छा लगता है और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और देखने में भी अच्छा लगता है, खाने में भी अच्छा लगता है। और इसके बारे में हम लोग को भी चाहिए, अच्छा लग रहा है तो हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि और हम लोग को मिले, लगाएंगे, बिजनेस करेंगे, इससे हम लोग का दो रुपये इनकम होगा, आय बढ़ेगा, कुछ रोज़गार मिलेगा, आगे हम लोग को बढ़ने का मौका मिलेगा। और इससे और एक्सपेक्ट करते हैं हम लोग।
राजेंद्र बेदिया के गांव के बुजुर्ग भी तारीफ कर रहे हैं।
हम लोग के गांव में <coughs> राजेंद्र बेदिया के द्वारा ऑर्गेनिक खेती किया जा रहा है। पहले साल तो लाल तरबूज हम लोग के यहाँ लगा था, इन साल राजेंद्र बेदिया ने पीला तरबूज बाहर से मंगाए हैं ऑनलाइन से, और खाने में बहुत अच्छा लगता है, स्वादिष्ट भी लगता है। और हम खुद खा के देखे हैं और खाने के बाद हमको महसूस हुआ कि ये तो अजब ही तरीका का तरबूज है, बहुत अच्छा लगता है खाने के लिए। और हम लोग के यहाँ उनके देखा देखी में और आदमी चाह रहा है कि अगला बार भी हम लोग खेती लगाएंगे। तो राजेंद्र बेदिया ने बहुत अच्छा ये तकनीक अपनाया है और टपक पानी से जो सिंचाई कर रहा है, इसमें पानी का भी बहुत कम खपत हो रहा है। इसके लिए मैं राजेंद्र बेदिया को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।
राजेंद्र ने वाकई में गांव के युवाओं को एक दिशा दिखाई है। उनकी मेहनत, लगन और कुछ नया करने की चाहत ने सैकड़ों परिवारों की उम्मीदों को पंख लगा दिया। जिला प्रशासन को इस पीले तरबूज की ब्रांडिंग और प्रचार प्रसार करना चाहिए। साथ ही गांव के पैदावार के लिए एक मार्केट तैयार करना चाहिए ताकि किसान सीधा बाजार में अपनी फसल बेचकर ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमा सके। Punjab Kesari टीवी के लिए रामगढ़ से अविनाश गोस्वामी की रिपोर्ट।